नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका टोटल सरकिट चैनल में दोस्तों यह AC वोल्ट मिटर है और यह DC वोल्ट मिटर है AC वोल्ट मिटर और DC वोल्ट मिटर को AC करंट मिटर कैसे बनाते हैं आज का वीडियो इसी के बारे में है मेरे पास comment भी आते हैं AC volt meter को AC current meter कैसे बनाते हैं दोस्तों कोई भी digital meter हो AC volt meter हो चाहे DC volt meter हो बस आपको तरीका होना चीए उसको AC current meter भी मना सकते हैं और DC current meter भी मना सकते हैं AC current test करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है CT का परियोग करेंगे CT का मतलब यह होता है यह current transformer है इसकी जो primary winding इसमें दिया जाता है जो भी load का wire होता है वो इसमें देते हैं यह इसकी primary winding हो गई यहाँ पर यह secondary winding है जो यह current को sensing करती है इस 100 ampere का मतलब यह है इस CT के अंदर जब 100 ampere current गुजरेगा जब यहाँ पर यह secondary winding में एक ampere का current output देगी और भी CT आती है जैसे 100 पटा 5 की भी आती है 50 पटा 5 की भी आती है उन CT को भी आप लगा सकते हो वो काफी heavy CT आती है वो analog meter में लगती है जो सुई वाला meter होता है उसमें लगती है लेकिन यहाँ पर जो digital meter होते है उनमें यह छोटी वाली CT ही लगाई जाती है जातर इससे भी यह digital meter operate हो जाते है तो जो कोई भी यह digital meter होते है उसमें इस CT को कैसे लगाते है और इसकी calculation कैसे निकालते है पहले इसको CT को test करते है इसका तरीका क्या होता है अब CT में जो output current को test करेंगे उसके लिए मैंने यहाँ पर यह step down transparent ले रिखाया और इसी से CT का current test करेंगे इसमें पहले मैं कलैम मेटर को लगा देता हूँ AC current test करने के लिए और अभी यहाँ पर देखते हैं तो 30 ampire के लगबग इसमें current आ रहा है इसके current को थोड़ा कम कर लेते हैं यह wire जल जाएंगे इसके और इस CT को भी मैं लगा देता हूँ यहाँ पर अभी यहाँ पर 16 ampire current आ रहा है इसको 10 ampire पे set कर देता हूँ और अब जो CT के यह wire हैं दोनो इन पे milli ampire आएगा उसको test करते हैं multimeter को milli ampire की range पे set कर देते हैं AC milli ampire और 200 milli ampire की range पे कर देते हैं अब जो इसमें output current आएगा इसका CT का वो 10 milli ampire के लगबग आएगा इसका यहाँ पर 11 milli ampire current आ रहा है इसका और यहाँ पर 10 milli ampire याणि 10 के लगबग ही है थोड़ा बहुत उपर नीचे हो सकता है इस kalimeter को थोड़ा हिलाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो यह 11 ampire आ रहा है और यहाँ पर यानि अगर इसको current को 100 ampire पे ले जाएंगे तो यहाँ पर जो current होगा इसका वो 1000 milli ampire इसका current हो जाएगा यानि एक ampire current हो जाएगा इसका अब आगे देखते हैं इसको digital meter में कैसे set करते हैं AC volt meter में AC current test करने के लिए पहले इस meter को खोल लेते हैं CT के wire कहाँ पर लगेंगे इसमें इसमें 7 segment display की जगह पर यह SMD LED ही लगा रखी है और इसमें point का कोई अलग से अरेजमेंट नहीं है अगर point लगाएंगे इसमें तो इस जगह पर एक अलग से LED लगा करके point को चालू कर सकते हैं और यहाँ पर point आएगा इसका अब इस meter में देखेंगे यहाँ पर इसको जो supply दी जाती है वो इस capacitor के थुरू दी जाती है इसमें supply इसको चालू करने के लिए और voltage sensing का काम करती है यह resistance करती है voltage sensing का और यह दोनों इसकी supply के वायर होगे और अलग से अगर supply दे इस meter को चालू करने के लिए यह capacitor है इस पर 5 voltage या 3 voltage की supply दे करके इसको चालू भी कर सकते हैं तो मैं पहले इसको AC voltage की वजाए मैं इसको DC voltage दे करके चालू करता हूँ जो थोड़ा काम करने के अंदर easy रहेगा इसमें अब इस meter को अलग से मैंने supply दे करके इसको चालू कर दिया है और display पर 00 के counting आ रही है यहाँ पर जो voltage दिया है मैंने वो DC voltage 5 voltage की supply दिये है यहाँ पर प्लस दिया है और यहाँ पर मानिस दिया है और अब जो voltage sensing वाली यह resistance है इसको यहाँ से हटा देते हैं और जो CT लगाएंगे अब इसकी जगह पर एक यह resistance लगाएंगे ऐसे यह 68 ohm की resistance है और यह 200 ohm का preset है current को adjust करने के लिए यहाँ पर इस तरह कैसे लगाएंगे अब यहाँ पर देखेंगे यह voltage sensing वाली resistance यहाँ पर लगी वी थी इस जगह पर R6 पर इसके आगे यहाँ पर 2 ohm की resistance है और 2 ohm की resistance के आगे यहाँ पर देखेंगे एक ground के साथ में एक resistance और जोड़ी है तो यहाँ पर इसको जोड़ेंगे और एक शिरे को यहाँ पर जोड़ेंगे इस तरीके से लगा देंगे इसको और CT के वायर इस रेजिस्टेंस को पर लगाएंगे यहां पर एक वायर को CT का एक वायर को यहां पर लगाएंगे और दूसरे वायर को इस देगा पर लगाएंगे ऐसे और मिटर को मैंने चावलू कर दिया है और 00 की काउंटिंग आ रही है अब इसमें करेंट देके भी टेस्ट करते हैं CT में और अब मैं करेंट वो बढ़ाता हूँ देरे देरे अब यहां पर 146 की काउंटिंग आ रही है यहां पर जो यह 6 है इसका यहां पर पोईंट लगाएंगे तो यह 14 एमपेर करेंट दिखा रहा है तो इसको इस Pre-Set से भी Set कर सकते हैं ऐसे जहांँ पर सही दिखाए वहांपर Set कर सकते हैं इसको अब यहांँ पर देखते हैं यह 147 की Counting दिखा रहा है और इस Pre-Set से कम ज़्यदा करके ऐसे Set भी कर सकते हैं इसको पहले मैं Callimeter को लगा देता हूँ current meter के साथ में ताकि ये इस meter से ये set हो जाए यहाँ पर 10 amp आ रहा है और इसमें 13 amp दिखा रहा है यहाँ पर 137 नहीं फड़ेंगे इसको यहाँ पर point को चालू कर देंगे तो ये 13 point 7 amp दिखा रहा है और अब इस meter से ही इसको set कर देते हैं इसमें जो counting आ रही है वो 10 point 6 की counting आ रही है इस preset से set कर देते हैं इसको और अब यहाँ पर देखेंगे तो 10 point 9 की है और यहाँ पर 10 point 7 amp की है मैं इसको कम ज़्यादा करके भी दिखाता हूँ और भी बढ़ा सकते हैं इसको इसे और भी देख सकते हैं ऐसे यहाँ पर 26 है और यहाँ पर 24 आ रहे हैं इसको थोड़ा ऐसे इलाएंगे तो यह दोनों में लगबख सैम आ जाएगा तो इस परकार से आप AC voltmeter में AC current टेस्ट कर सकते हैं अब DC voltage में AC current को कैसे टेस्ट करते हैं वो भी देखते हैं DC voltmeter में AC current टेस्ट करने के लिए यहाँ पर यह 3 wire का voltmeter आता है वो यूज करेंगे इसमें यह दो wire है red और black इस meter को चालू करने के wire है इसमें 5 volt से लेकर के 30 volt तक की supply दे सकते हैं और यहाँ पर यह yellow वाला wire है इसका voltage sensing wire है लेकिन इस wire को कामें नहीं लेंगे यहाँ पर जो micro controller पर direct इसका voltage sensing pin है वो यहाँ पर देखेंगे यह capacitor लगा हुआ है यह इसकी direct voltage sensing input pin है और यह preset है इससे DC voltage को set करने के लिए इस preset से गुमा कर set कर सकते हैं और इस wire को कामें नहीं लेंगे यहाँ पर यह दोनों resistance के जो बीच में इन दोनों resistance पर किसी पर भी एक wire का टुकड़ा अलग से ही लेंगे यह voltage sensing input wire हो गया इसका direct इस पर जैसे ही 2 voltage का signal आएगा जब यहाँ पर यह counting 100 की counting दिखाएगा और 0.2 voltage का signal आएगा जब यह 10 की counting दिखाएगा तो इस पर एक पहले wire का टोड़ा जोड़ लेते हैं यहाँ पर यह voltage sensing के लिए wire जोड़ा है वो यहाँ पर जोड़ दिया है और यह सीधा wire इसी pin से आया हुआ है यहाँ पर यह दूसरे या तीसरे नमर की pin पर आया हुआ है इ यह तीसरे नमर की pin पर आया हुआ है इधर से तीसरे नमर की pin पर और अब जो आगे इसमें लगाएंगे जो resistance बनाई थी वो इस तरीके से बनाई थी वो ही लगाएंगे यहाँ पर यह 68 ohm की resistance लगी हुए है और यहाँ पर यह 200 ohm का यह preset लगा हुआ है preset है वो भी इस resistance के parallel मे लगा हुआ है और यहाँ पर यह दो wire है यह दो wire एक bridge rectifier लगा रखा है यहाँ पर AC to DC converter का काम यही करेगा वैसे तो operational amplifier लगा करके भी AC to DC converter बना सकते हैं लेकिन वो circuit काफी जटिल हो जाता है यह सबसे आशा तरीका है यहाँ पर जो CT के wire है वो इन दोनों green wire में लगाएंगे और यह wire यहाँ पर आगे इसका जो यह brown wire है इस bridge rectifier से जो पलस है इस brown wire को इस wire के साथ में जोड़ देंगे जो मिटर में यह direct wire निकाला है voltage sensing pin का इस wire से जोड़ देंगे ऐसे और इस meter में जो supply का wire है negative उसको भी दूसरे wire के साथ में जोड़ देंगे resistance के yellow wire को मैं यहाँ से हटा देता हूं यहाँ पर जो यह breeze rectifier है यह इस type का भी ले सकते हैं बड़ा भी ले सकते हैं यह चार diode से भी breeze rectifier मना सकते हैं इस पर काफी कम current होता है इसलिए यह चोटे से चोटा जो SMDA वाला आता है वो भी लागा सकते हैं और अब CT को भी मैं जोड़ देता हूं करीब करीब सब भी connection हो गये हैं और इसको अब power देने के लिए black wire और red wire में अलग से ही password के supply देता हूं मिटर पर 00 की counting आ गई है यहां पर और अब जैसे ही इस city के अंदर कोई भी AC current का लोड देंगे तो यह ampere दिखाएगा और ampere को set करेंगे वो इस preset से set करेंगे अब इस preset से set नहीं होगा यह keyword DC voltage को set करने के लिए ही है और कलेमेटर को भी मैं साथ में ही लगा देता हूं अभी यहां पर 00 की counting आ रही है इसमें भी और इसमें भी अमें दिरे-दिरे current को बढ़ाता हूं अब यहां पर देखते हैं 11.4 ampere आ रहे हैं और यहां पर 11.6 ampere और इस preset से current को set कर सकते हैं इस meter के साथ से और अब current को कम ज्यादा करके और देखते हैं दोनों में लगबग ठीक ठाक ampere दिखा रहा है यहां पर 21 ampere है और इस पर 21.4 ampere है तो इस परकार से कि आप DC voltmeter को भी AC current meter में परिवर्तन कर सकते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना कमेंट करना आपको यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब हो झाल